नमस्कार, All India Progressive Politics Association AIPPA आपका स्वागत करता है। एक ऐसा मंच जो देश की सियासत को बदलने के लिए, एक स्तर से दूसरे स्तर तक ले जाने के लिए जन सरोकार की सियासत हो और जाति से हटकर वर्ग की सियासत हो, गरीब की, मजदूर की, किसान की ऐसी सियासत हो, हमारी सोच में बदलाव आए, शिक्षा, स्वास्थ्य जैसी चीज़ें कैसे आगे बढ़े, राजनीति के मूल विषय में आए, बेरोजगारी की चिंता हो, बेरोजगारों की चिंता हो, बेरोजगारी दूर करने की चिंता हो, इन तमाम विषयों पर हमारा रहन सहन कैसे ऊंचा हो, हंगर इंडेक्स में जो हम दुनिया में पीछे हैं उसमें कैसे आगे बढ़ें, इन चिंताओं के साथ यह मंच आपके बीच है। हर राजनीतिक वर्ग से, हर वकील, शिक्षित वर्ग, स्टूडेंट्स, गरीब, मजदूर, सबके बीच हम जा रहे हैं, उनकी राय ले रहे हैं और राजनीतिक दलों में आम जनता के मुद्दे आए इसके लिए प्रयास कर रहे हैं। इसी सिलसिले में आज हाजिर हैं हमारे साथ समाजवादी पार्टी के नेता, कद्दावर नेता फकीर चंद्र नागर जी। नागर जी, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
नागर जी, जैसा कि आपने सुना AIPPA का मकसद, आपसे ये जानना चाहता हूं कि समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण पार्टी है, राष्ट्रीय स्तर पर भी सरकार में रह चुकी है, तो समाजवादी पार्टी देश की सियासत को किस तरीके से वर्ग विशेष वर्ग की सियासत में बदलना चाहेगी और देश में गरीबों की वकालत करेगी, इस दिशा में आपके क्या प्रोग्राम हैं?
हमारी पार्टी का उद्देश्य जो है, गरीबों के, मजदूरों के, जो बेरोजगार लोग हैं, उनका हमारा पार्टी का एजेंडा शुरू से ही रहा है। उसी एजेंडे पे हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी काम कर रहे हैं। कोई बेरोजगार ना रह जाए, किसी आदमी को स्वास्थ्य के संबंधी, किसी को रोजगार संबंधी हर सुविधा मिले, ये हमारी पार्टी का मुख्य एजेंडा है।
जी नागर जी, आपके आपकी पार्टी के नाम में ही समाजवाद है, यानी हर वर्ग के लिए आप एक समान दृष्टि, एक सोच के साथ राजनीति को बढ़ावा देते हैं। आप सत्ता में भी रहे हैं और आज भी एक राजनीतिक दल की सत्ता है, आपको ही सब्स्टिट्यूट करके, आपको ही हटा करके वो सत्ता में आई है। ऐसी क्या वजह रही कि जनता ने आपको पिछली बार दोबारा मौका नहीं दिया?
धार्मिक मुद्दा जो आपने देखा है, बीजेपी धार्मिक उन्माद फैला के सत्ता में आई है, सबको मालूम है। उनका काम है इस तरह का, विकास से उनका कोई मतलब नहीं है, जबकि हमारी पार्टी का उद्देश्य ही, हमारी पार्टी का समानता और संपन्नता चाहते हैं। हर वर्ग सम्मान, सब वर्ग सम्मान होना चाहिए और संपन्नता होना चाहिए, ये हमारी पार्टी का नारा है। उसी पे हमारी पार्टी काम कर रही है। हम हर वर्ग को बराबर लेके चलते हैं। हम धार्मिक जो ये फैलाती है पार्टी, उस मुद्दे पे आ गई।
फकीर जी, आपने एक बात कही कि जो धार्मिक बातें हैं, नफरत की बातें हैं, उन मुद्दों पर जब चुनाव होने लगता है तो आपका चुनाव जीतना मुश्किल हो जाता है। हम दादरी में हैं बैठे, ये वो इलाका है जहां आपको याद होगा एक इंसान के घर में कोई मांस का टुकड़ा पाया जाता है, ये कह करके उसको पीट पीट कर मार डाला जाता है और पूरे देश में वो मुद्दा उठा था। लेकिन उस वक्त तो आपको राजनीतिक नुकसान नहीं हुआ था, लेकिन इस चुनाव में ऐसा क्या हुआ कि जनता धार्मिक आधार पर बंट गई और आने वाला जो चुनाव है उसमें ऐसा नहीं होगा? ऐसा आप क्या करने जा रहे हैं कि उन चीज़ों पर चुनाव ना होकर के शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे मुद्दों पर चुनाव हो?
जनता सब समझ गई है, अब उनके बहकावे में कोई आने वाला नहीं है। जो उन्होंने जितना धार्मिक उन्माद फैलाने का काम किया था, सब जनता जागरूक हो गई है। आपने देखा है कि रोज़गार यहाँ बंद है। रोज़गार का मुद्दा खासकर हमारे ज़िले में बहुत बड़ा मुद्दा है, जो सब बेरोज़गार हैं। यहाँ लोगों की ज़मीन गई है, मजदूर वाले मजदूरी करते हैं, लेकिन वो इस महंगाई और बेरोज़गारी से बहुत परेशान है। हमारी पार्टी इस पर काम कर रही है और वो लगातार हम लोग जो अभी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा है कि हम रोज़गार के मुद्दे पे हम लोग अगर हमारी सरकार अभी बनेगी तो हम 10 लाख लोगों को रोज़गार देंगे। और हम बिजली जो है, जो यहाँ सबसे बड़ी समस्या है कि बिजली बहुत महंगी हो गई है, उस पर हम 300 यूनिट बिजली जो है, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने ये बोला है कि हम 300 यूनिट बिजली चाहे किराएदार है चाहे मकान मालिक है, उनको सबको फ्री देंगे।
आप महत्वपूर्ण बात कर रहे हैं फकीर जी कि आपकी पार्टी 300 यूनिट बिजली फ्री देने जा रही है ताकि महंगी बिजली से जनता को निजात मिल सके और रोजगार के क्षेत्र में भी 10 लाख नौकरी का आप वादा कर रहे हैं। ये 10 लाख नौकरी सालाना है या कि 5 साल का है, ये आपसे हम पूछेंगे। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि जनता भी ये जानना चाहती है कि दादरी के क्षेत्र में, इस पूरे आपके विधानसभा क्षेत्र में यहाँ की मूल समस्या जो है, क्या समाजवादी पार्टी के घोषणा पत्र में स्थान पा सकेगी?
हमारा जो घोषणा पत्र है, जब हमारी 2012 में सरकार आई थी, उससे पहले हमारी पार्टी के घोषणा पत्र में ये कहा गया था कि हम किसानों को नहरों का पानी फ्री देंगे, सरकारी ट्यूबवेलों के फ्री में बिजली देंगे। वो हमारी पार्टी आने के बाद उन्होंने पूरा किया। इसलिए लोगों को यकीन है कि समाजवादी पार्टी जो बोलती है वही करती है। वही अब हमारे माननीय राष्ट्रपति जी ने बोला है कि हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे लोगों को, जिससे इस महंगाई से निजात पाया जा सके। 10 लाख नौकरी हम सरकार हमारी आने के तुरंत बाद 10 लाख नौकरी तुरंत देंगे। और एक और किया है कि जो गरीब महिला है उनको भी ये कहा है कि हम पंद्रह सौ रुपये उनका पेंशन उनके खाते में डायरेक्ट देंगे, जिसके उनका बजट चल जाए। आप भी देख रहे हैं इस महंगाई में गरीब लोगों का रसोई नहीं चल रही। महंगाई इतनी आपने देखा, सरसों का तेल जैसी चीज़ है जो रसोई में बहुत महत्वपूर्ण है, वो 200 से ऊपर चल रहा है, किसी के बस की खरीदना नहीं है। इसी तरह से सिलेंडर की हज़ार रुपये कीमत है, किसी के बस में खरीदना नहीं रहा है। इसलिए सारी चीज़ों पे हमारी सरकार आने के बाद गरीबी से निजात पाने के लिए हर काम कर रही है और हम जो वादा करती है समाजवादी पार्टी की सरकार आने के बाद उसे पूरा करती है। लोगों को पूरा यकीन है और लोगों ने मन बना लिया है कि हम जो है इस सरकार को उखाड़ के समाजवादी सरकार को बनाएंगे और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी को दोबारा से मुख्यमंत्री बनाएंगे। अब हमारा मुद्दा दादरी का रहा, जो आप दादरी पूछना चाहते हैं। हमारे यहाँ सबसे बड़ा मुद्दा है मुआवजा। दादरी क्षेत्र में लोगों की ज़मीन जा रही है। हमने उससे पहले बहन जी की सरकार थी तो सात लाख ग्यारह हज़ार रुपये यहाँ मुआवजा था। जैसे 2012 में हमारी सरकार आई तो 35 लाख मुआवजा हमारी सरकार ने, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने यहाँ का इस ज़िले का डिक्लेयर किया था।
मैं आपको बीच में रोकना चाहता हूँ ये स्पष्ट करने के लिए दर्शकों को कि ये जो मुआवजा था किस हिसाब से था, प्रति एकड़ या हेक्टेयर किस हिसाब से था? जी,
यहाँ पे बीघा का है, 35 जो बीघा है हमारे यहाँ, यहाँ हरियाणा में हेक्टेयर वो होता है, एकड़ होता है, हमारे यहाँ बीघे के हिसाब से है। एक बीघा का जो 35 लाख दिया, एक बीघा का दिया है।
जी, ये सुनकर आपको अच्छा लगेगा कि जो मुआवजा बहन जी की सरकार में, बसपा की सरकार में सात लाख ग्यारह हजार प्रति बीघा थी, जो किसानों से जमीन लिए गए थे, वो पांच गुना ज्यादा समाजवादी पार्टी की सरकार में हो गया। क्षेत्र पिछड़ा हुआ भी है, शिक्षा के क्षेत्र में भी पिछड़ा हुआ है, न स्कूल है न कॉलेज है। क्या आपको इन क्षेत्रों में स्कूल कॉलेज विकास के लिए कोई पहल करने की जरूरत नहीं लगती?
सबसे पहले हम लोग, हमारी सरकार शिक्षा के क्षेत्र में जो पिछड़ापन है हमारा क्षेत्र, उसमें शिक्षा पे बहुत जोर देना पहले भी दिया है और सरकार बनने के बाद हम शिक्षा पे जोर पूरी तरह से दिया जाएगा, जिससे शिक्षित लोग होंगे, बेरोजगारी ख़त्म होगी। अब अब हालात ये है हमारे ज़िले में, शिक्षा लेने के बाद, शिक्षित होने के बाद भी रोज़गार नहीं है, रोज़गार नहीं है और हर कंपनी पे 250 किलोमीटर 200 किलोमीटर का बोर्ड लगा हुआ है कि यहाँ का आदमी नौकरी नहीं करेगा, बाहर का करेगा। हम उसके खिलाफ हैं। हमारी सरकार आने के बाद लोकल जो आदमी दादरी की समस्या उसको रोज़गार देगी। और शिक्षा के क्षेत्र में जो हमारा बेटी पढ़ाओ बेटी जो नारा बीजेपी का, वो कहीं पूरा नहीं है। हमारी सरकार आने के बाद हम शिक्षा और रोज़गार पे हमारा मेन मुद्दा केंद्रित है और हम उस पर पूरी तरह से काम कर रहे हैं। हमारी सरकार आएगी तो उस पर पूरी तरह से काम करेगी।
बहुत महत्वपूर्ण सवाल उठा रहे हैं नागर जी कि नौकरी तो नहीं है, शिक्षा भी नहीं है, लेकिन जो लोग शिक्षित हैं उनको भी रोजगार नहीं मिल रहे हैं। बहुत बड़ा सवाल लेकर के आप सामने आ रहे हैं। तो ये एक ऐसी स्थिति बनी है कि शिक्षा लेने के बाद भी जब नौकरी नहीं मिल रही है, यानी एक प्रोत्साहन की भी कमी है, तो इस बारे में समाजवादी पार्टी ये भरोसा दिला रही है कि जब वो सत्ता में आएगी तो इस क्षेत्र में काम करेगी। लेकिन क्या रोड मैप है आपके पास?
हमारे क्षेत्र में जो बेरोज़गार हैं, जो युवक हैं, वो बहुत हताश हैं, क्योंकि शिक्षा लेने के बाद उनकी नौकरी नहीं लग रही है। बेरोज़गारी पूरे ज़िले में व्याप्त है, इसलिए जनता ने मन बना लिया, जो युवक हैं उन्होंने मन बना लिया है कि समाजवादी पार्टी आएगी तो रोज़गार भी लेके आएगी और यहाँ शिक्षा ग्रहण करने के बाद उनको हमारी सरकार में आने के बाद रोज़गार मिलेगा, ये उनको पूरा यकीन है। इसी वजह से हमारी सरकार को, हमारी पार्टी को लोग पसंद करते हैं। युवा खासकर बहुत पसंद कर रहा है कि सपा सरकार आएगी तो रोज़गार मिलेगा, हर हालत में मिलेगा। इसी उस पर हम लोग, हमारी पार्टी काम कर रही है और लोगों को हमारी पार्टी में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी में पूरी तरह से यकीन है कि वो आने के बाद अपना वादा पूरा करते हैं कि उन्होंने घोषणा पत्र जो पहले किया था, पहला घोषणा पत्र चार साल में ही पूरा कर दिया था।
नागर जी, ये दादरी ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां से समाजवादी पार्टी ने पिछली बार चुनाव भी नहीं लड़ा, कांग्रेस को ये सीट दे दी और पहले भी वो तीसरे नंबर पर रहा करती थी। तो ऐसा क्या यहाँ बदलाव आपको देखने को मिल रहा है कि जनता आपको ही चुनने वाली है? मैं खासकर आपका ध्यान जनता के लिए, दर्शकों के लिए इस ओर आकृष्ट करना चाहता हूं कि ये वो इलाका है जहां किसान आंदोलन चल रहे हैं।
और इससे परिस्थितियां भी बदली हैं। तो किसानों के भी संदर्भ में आपसे जवाब की अपेक्षा रहेगी कि आप कैसे इस क्षेत्र में मजबूती से किसानों के मुद्दे को लेकर सामने आ रहे हैं और जनता आपको हाथों हाथ लेगी।
अभी मैंने पहले आपको बताया कि मुआवजा महन जी की सरकार में क्या था, हमारी सरकार में क्या था। लोगों को पैसा जो मिला है उससे आदमी खुशहाल हुआ है और आगे भी आदमी को उम्मीद है। पाँच साल में अभी बीजेपी की सरकार है, एक रुपया मुआवजा उन्होंने नहीं बढ़ाया है। बिजली जो है, कोई बिजली उन्होंने सपा सरकार के बाद में कोई प्लांट उनका लगा नहीं है, लेकिन बिजली तिगनी चौगनी महंगी हो गई है, उससे आदमी बहुत परेशान है। इसलिए सबको मालूम है अब दो महीने में बिल जाता है। हमारी सरकार में दो महीने में बिल जाता था, अब हर महीने बिल जाता है, एक महीने में बिल आ जाता है। इसलिए हमारा माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने बिजली की समस्या को देखते हुए वो कहा है कि हम तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे और रोज़गार के मुद्दे पर उन्होंने कहा है कि दस लाख हम नौकरियां पहली कैबिनेट के बाद तुरंत दस लाख नौकरियां देंगे। तो इसलिए लोगों को यकीन हो रहा है कि समाजवादी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसकी सरकार आएगी जो बेरोज़गारी ख़त्म करेगी, किसानों की जो आंदोलन चल रहे हैं इस आंदोलन को वो ख़त्म करेगी, किसानों के लिए काम करेगी। इसलिए पूरी तरह से लोगों ने हमारे खास दादरी में भी सबने दिमाग बना लिया है कि बीजेपी को हटाना, क्योंकि महंगाई, बेरोज़गारी, ये सारी चीज़ें व्याप्त हैं। धार्मिक उन्माद फैलाती है वो पार्टी। हमारी पार्टी हर वर्ग को समान लेके चलती है, इसलिए हमारी सरकार आना तय है और बीजेपी के जाना तय है।
आप कह रहे हैं कि धार्मिक उन्माद दूसरी पार्टी फैलाती है, आपका इशारा भारतीय जनता पार्टी की ओर है, लेकिन समाजवादी पार्टी भी इससे कहाँ अछूती रहती है। जिन्ना का सवाल तो समाजवादी पार्टी ही लेकर आती है चुनाव में, और और भी कई मौके पर हैं जब ये आरोप लगते हैं यहाँ तक कि मुलायम सिंह जी को बीजेपी वाले मुल्ला मुलायम भी कहते हैं और उस पर अखिलेश जी आंखें भी दिखाते हैं कि खबरदार आप ऐसा नहीं कह, करें, ये भी स्थिति है। तो आपकी भी पार्टी पर पोलराइजेशन के उतने ही आरोप लगते हैं जितनी भारतीय जनता पार्टी को। क्या ये ध्रुवीकरण की सियासत दोनों पार्टियों को सूट करती है?
हमारी पार्टी में ऐसा नहीं है, ये तो विपक्ष का आरोप है। विपक्ष के पास और कोई मुद्दा नहीं है उनका ये कहने के लिए कि भाई समाजवादी पार्टी का इस तरह का आरोप लगाना ये कहीं है नहीं। हम तो समानता और संपन्नता पर काम करते हैं, हर धर्म के लिए काम करते हैं। हमारी पार्टी हर धर्म को बराबर लेके चलती है, हर जाति को बराबर लेके चलती है। हमारे ऊपर ऐसा कोई आरोप नहीं है। विपक्ष का काम है लगाने का, वो लगाएगा, उससे लोगों पर बिल्कुल कोई किसी को भी यकीन नहीं है।
विरोधी दलों का काम होता है आरोप लगाना, और यही कह रहे हैं फकीर चंद जी। तो फकीर चंद जी खुद भी आरोप लगा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी पर, तो आरोप तो अपनी जगह पर है, लेकिन AIPPA जिस बात को लेकर जनता के सामने है, सभी राजनीतिक दलों से संपर्क कर रहे हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, दूसरे क्षेत्रों से जुड़े लोगों के साथ, नौजवानों के साथ, उनके व्यू पॉइंट्स को लेकर, उनकी समस्याओं को लेकर राजनीतिक दलों में के एजेंडे में शामिल करने की जो मूलभूत बातें हैं, जो उसकी कोशिश है, उसमें आगे है। तो AIPPA की इस कोशिश को लेकर हम फकीर चंद नागर जी आपसे सवाल करना चाहते हैं, आप क्या समझते हैं?
आपका जो आप चैनल के माध्यम से जो AIPPA के थ्रू ये काम कर रहे हैं वो बहुत ही लाजवाब है। जो हर पॉलिटिकल पार्टी के एजेंडे हैं उनको जनता के सामने रख रहे हैं। आपका पहले तो बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि आप सब लोगों के पास जाके इस तरह का जो ले रहे हैं, व्यूज़ ले रहे हैं, लोगों के व्यूज़ ले रहे हैं, क्योंकि 2022 का चुनाव आने वाला है यूपी में, तो उसकी जो आपकी शुरुआत है उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। और इस वजह से आपने हमारी पार्टी के बारे में पूछा, हमने अपनी पार्टी की सारी चीज़ें जो बताई हैं वो जनता के सामने है। अभी मैं दोबारा से दोहरा दूं, बेरोज़गारी सबसे बड़ा मुद्दा पूरे देश में है और ख़ासकर उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा है, हमारे ज़िले में बहुत ज़्यादा है। यहाँ किसानों की समस्या है, आंदोलन लगातार रोज़ चल रहे हैं। आप देखेंगे कि यहाँ लगातार महीनों से आंदोलन नोएडा में चल रहा है, ग्रेटर नोएडा में चल रहा है, लेकिन ये पार्टी सुनने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। और इसलिए जैसे ही हमारी पार्टी आएगी वो हर लोगों को यकीन है समाजवादी पार्टी किसानों की, मजदूरों की, गरीबों की बातों को सुनती है। इसलिए लोगों ने मन बना लिया है कि समाजवादी पार्टी को हर हालत में लाना है और बीजेपी को हटाना है।
फकीर चंद नागर जी, आपका बहुत बहुत आभार कि आप आ, हमारे साथ जुड़े। AIPPA के लिए शुभ वचन बोला आपने, आपने राजनीति बदलने की बात की, आपने वर्तमान संदर्भ में जो राजनीति है उसकी चर्चा की, अपनी पार्टी के रुख की चर्चा की, स्थानीय लोगों की समस्याओं और उन चिंताओं की चर्चा की जिन्हें दूर करने की, का की बात भी आपने कही। तो हम इस सफ़र में AIPPA आपको आगे फिर नई शख्सियत के साथ, नए लोगों के साथ मिलाते रहेंगे, उनके व्यू पॉइंट्स आपके बीच रखते रहेंगे। हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।